26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका bihar एवं झारखंड के छात्रों के बीच विश्वसनीय संस्थान गोल।
नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। आज hariyana और jammu kashmir के विधानसभा चुनाव का रिजल्ट का दिन है। गिनती शुरू से, सुबह से ही जारी है और हम आपको शुरुआती रुझान भी बता चुके हैं कि hariyana और jammu kashmir में शुरुआती रुझान में ही इंडिया गठबंधन आगे चल रही है और एनडीए गठबंधन पीछे दिखती नजर आ रही है। लेकिन इन सब के बीच प्रधानमंत्री narendra modi के हनुमान कहे जाने वाले और बताए तो केंद्रीय मंत्री chirag paswan ने अलग ही बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि अभी तो शुरुआती रुझान है, अभी तो रुझान आनी शुरू हुई है, अभी तो गिनती शुरू हुई है। मुझे पूरा उम्मीद है, मुझे पूरा विश्वास है कि bjp की मेहनत और प्रधानमंत्री narendra modi के नेतृत्व में जो हमने चुनाव लड़ा है उसमें हमारी जीत पक्की है। तो देखिए, जहां एक तरफ hariyana और jammu kashmir में विधानसभा चुनाव होता है, 10 साल बाद jammu kashmir में चुनाव हुआ है और अब लोगों की निगाहें टिकी हुई हैं रिजल्ट पर कि आज रिजल्ट क्या आएगा। तो वहीं दूसरी तरफ hariyana में 10 साल तक bjp की सरकार बनी रही, अब congress चाहती है वहां राज करे, तो दूसरी तरफ bjp किसी भी सूरत पर किसी भी कीमत में वहां से यानी hariyana से अपनी सरकार खोने नहीं देना चाहती है। जिसके बाद अब बताएं तो शुरुआती रुझान तो हमने आपकी बता, आपको बताई थी और अभी भी यानी 10 बजे तक जो रुझान हम आपके सामने साझा करेंगे उसमें भी इंडिया गठबंधन आगे ही चल रहा है, congress आगे ही चल रही है, चल रही है और bjp पिछड़ती दिख रही है। hariyana और jammu kashmir में वोटों की गिनती लगातार जारी है। फिलहाल congress बढ़त बनाती हुई दिख रही है। अब इस चुनाव परिणाम को लेकर के bihar से भी नेताओं की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। आपको बताएं तो किस नेता ने क्या कहा, उसमें सबसे पहले chirag paswan का नाम आता है। chirag paswan ने कहा है कि रुझान अभी आने शुरू हुए हैं। मुझे उम्मीद है कि जिस तरह से भाजपा ने दोनों जगहों पर मेहनत की है और जिस तरह से hariyana में भाजपा का 10 साल का कार्यकाल रहा है, मैं मानता हूं कि जनता का प्रधानमंत्री और भाजपा पर भरोसा है। मुझे उम्मीद है कि शाम तक नतीजे आएंगे, वो वैसे ही होंगे जैसे हमने सोचे हैं। वहीं अगर बताएं तो झारखंड में भी चुनाव होने को है और झारखंड congress के पूर्व अध्यक्ष को 65 से ज्यादा सीटें मिलेंगी। तो देखिए hariyana में आ, और साथ ही साथ अगर jammu kashmir की बात करें तो hariyana और jammu kashmir दोनों ही जगह वोटों की गिनती शुरू हो चुकी है, काउंटिंग शुरू हो चुके हैं और अब ऐसे में कयास ये लगाए जा रहे हैं, शुरुआती रुझान से माना ये जा रहा है कि jammu kashmir और hariyana दोनों ही जगह सत्ता की चाबी इंडिया गठबंधन के हाथों आनी जा आने वाली है और एनडीए गठबंधन से सत्ता जो है वो खिसकती हुई नजर आ रही है। कुछ ही घंटों में अब जो है रिजल्ट भी जारी हो जाएंगे। ताजा रुझानों की अगर अभी बात कर ले, यानी 10 बजे तक की अगर बात कर ले तो hariyana में congress को 55 सीट मिल रही है, congress 55 सीट से आगे है। वहीं भाजपा की बात करें तो भाजपा 25 सीट पर आ, आ, पिछड़ती हुई नजर आ रही है। वहीं jammu kashmir की बात करें तो यहाँ एनडीए को 29 सीट मिलती दिख रही है, तो वहीं दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन को 45 सीट और पीडीपी को महज 4 सीटें ही मिलती दिख रही है। यानी दोनों जगह ही वोटों की गिनती सुबह 8 बजे से शुरू हो गई है। कड़ी सुरक्षा के बीच मतगणना का काम शुरू हो गया है। hariyana और jammu kashmir विधानसभा चुनाव का जनादेश कुछ ही घंटे में आपके सामने होगा। वहीं hariyana और jammu kashmir विधानसभा चुनाव के लिए वोटों की गिनती 8 बजे से चल रही है। सबसे पहले पोस्टल बैलेट की गिनती की जा रही है। वहीं अब से अब जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम से डाले गए वोटों की गिनती भी अब उसकी शुरुआत हो गई है। प्रारंभिक रुझान 9 बजे तक की थी, फिर आपको हमने 10 बजे की भी रुझान बताई कि कैसे 10 बजे भी जो रुझान सामने आए हैं। इलेक्शन कमीशन की अगर ऑफिशियल वेबसाइट की बात माने तो अभी 10 बजे तक के जो रुझान है उसके हिसाब से इंडिया गठबंधन आगे है, congress आगे है और एनडीए गठबंधन जो है वो पीछे है। यानी एक तरफ जहां hariyana और jammu kashmir में इंडिया की जीत न देखती नजर आ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ उसका असर अब bihar में भी देखने को मिला है। bihar में भी नेतो, नेताओं की प्रतिक्रियाएं आनी शुरू हो गई है। एक तरफ सबसे पहले लालू यादव ने दो दिन पहले ही अपनी, उन्होंने अपनी सुझाव दे दी थी, उन्होंने कह दिया था और उन्होंने अपनी चुप्पी तोड़ी थी और कहा था कि इंडिया की ही जीत होगी, मोदी की और साथ ही साथ भाजपा की पराजय निश्चित है। तो वहीं दूसरी तरफ chirag paswan की बात करें तो हाजीपुर से सांसद chirag paswan का कहना है कि मुझे विश्वास है, मुझे उम्मीद है कि लोगों ने bjp पर भरोसा जताया है और जीत हमारी ही होगी। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। jammu kashmir और hariyana में जो कुछ भी गिनती से रिजल्ट और रिजल्ट की जो भी अपडेट निकल कर सामने आएगी हम हाजिर होंगे। फिलहाल हमें इजाजत।